Welcome to study 24 Udaipur. इस वीडियो में हम Economics के लगभग 20 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं जो आपके assistantprofessor, UGC NET, PGT economics, ऐसे बहुत सारे जो कंपटीशन एग्जाम हैं उसके लिए ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा प्रश्न देखिए आज का, दो समानांतर मांग वक्र रेखाओं ए बी और सी डी के साथ निम्नलिखित आरेख पर विचार कीजिए। ठीक है, हमारे पास में देखिए दो मांग वक्र देख रखे हैं, एक तो हमारा ये ए बी मांग वक्र है और दूसरा है सी डी। अब यहाँ पूछा हुआ है कि मांग की जो कीमत लोच है वो आपको बतानी है कि बिंदु आर और एस पर समान है। इन दोनों बिंदुओं पर मांग की लोच या तो समान हो सकती है या आर पे ज्यादा है या फिर एस पे ज्यादा है या फिर अनंत है, इनमें से आपको बताना है। तो देखिए सबसे पहला जो आपका ए बी मांग वक्र पर अगर हम देखें, इस आर बिंदु पर अगर आप मांग की लोच देखोगे, कीमत लोच देखोगे तो कैसे ज्ञात करेंगे कि जो आपकी पॉइंट मेथड होती है, बिंदु विधि होती है, उसमें कीमत लोच निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, मांग वक्र का निम्न भाग। तो यहाँ पे निम्न भाग कितना है आपका, आर से लेके बी तक, और ऊपरी भाग कितना है, ए से लेकर आर तक। अब देखिए आर बी वाला जो भाग है वो क्या है, बड़ा भाग है, और ए आर क्या है, छोटा। इसका मतलब जो इलास्टिसिटी है, मांग की लोच है, वो क्या आएगी, एक से ज्यादा आएगी। तो आर बिंदु पर जो इलास्टिसिटी है, मांग की कीमत लोच है, वो क्या है, एक से ज्यादा है। और एस बिंदु पर अगर हम देखें तो देखिए एस बिंदु आपका इस सी डी मांग वक्र के बीच में है, तो एस बिंदु पर मांग की लोच जो है, निम्न भाग आपका क्या है, एस डी, और ऊपरी भाग कितना है, सी से लेकर एस तक, और ये दोनों बराबर हैं। ठीक है, बराबर का मतलब कि जैसे अगर एस से लेकर डी तक अगर पांच है तो वो भी पांच ही है, तो फाइव अपॉन फाइव करने पर कितना आएगा, वन। इसका मतलब यहाँ पे जो इलास्टिसिटी है वो क्या होगी, वन होगी। तो देखिए यहाँ पर जो इलास्टिसिटी है एस बिंदु पर वो तो क्या है, एक है, और आर बिंदु पे क्या है, एक से ज्यादा ही। तो यहाँ पे आपका जो ऑप्शन है वो क्या आ जाएगा कि बिंदु आर पर बिंदु एस से ज्यादा है, तो बी ऑप्शन आपका जो है यहाँ पे करेक्ट होगा। अगला देखिए सेकंड, निम्नलिखित में से किसके लिए वर्ष सोलह में अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? 2016 में अर्थशास्त्र का जो नोबेल पुरस्कार है वो किस विषय के लिए दिया गया था? कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी के लिए। ठीक है, जो संविदा सिद्धांत है, जैसे कि आप इंश्योरेंस देखते हो, बीमा में एक तरह से जो कॉन्ट्रैक्ट होता है उनसे संबंधित सिद्धांत दिया गया था, उसके लिए 2016 में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक पूर्ण प्रतियोगिता परफेक्ट कंपटीशन के लिए सही नहीं है?
ठीक है, पूर्ण प्रतियोगिता परफेक्ट कंपटीशन में अगर आप देखोगे तो वस्तु की जो कीमत होती है वो औसत लागत के बराबर होती है, price is equal to L S C, ये कथन आपका बिल्कुल सही है। फिर आप अगर देखोगे, देखो डी ऑप्शन आपका देखोगे अगर का दीर्घ काल में क्या होता है, फर्में औसत लागत के न्यूनतम बिंदु पर परिचालन करती हैं, ये भी सही है। फर्मों को नॉर्मल प्रॉफिट मिलता है, सामान्य लाभ मिलता है, ये कथन भी सही है। एक वस्तु के लिए बाजार मांग वक्र एक्स अक्ष के प्रति क्षैतिज होता है। देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिए, फर्म का मांग वक्र क्षैतिज होता है, ये सही है। ठीक है, फर्म का मांग वक्र आपका कैसा होता है, इस तरीके से क्षैतिज, जिसको हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल। ठीक है, लेकिन यहाँ पे बाजार मांग वक्र पूछा हुआ है, ठीक है, मार्केट डिमांड कर, और मार्केट डिमांड जो कर्व है वो कैसा होगा, ऊपर से नीचे से गिरता होगा, डाउनवर्ड स्लोप। तो ये कथन आपका यहाँ पे गलत होगा। तो करेक्ट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, बी ऑप्शन। अगला है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? औसत परिवर्तनशील लागत और सीमांत लागत का न्यूनतम बिंदु एक ही उत्पादन स्तर पर होता है, नहीं। देखिए जब हम इनके बीच में संबंध अगर हम देखें तो यह आपका औसत परिवर्तनशील लागत वक्र है A V C, average variable cost, और सीमांत लागत वक्र होता है हमारा इस तरीके से। तो देखिए यहाँ पे एवरेज वेरिएबल कॉस्ट तो यहाँ पे है न्यूनतम उत्पादन के इस ओ एम स्तर पर, और जो सीमांत लागत है वो न्यूनतम है हमारी ओ एन स्तर पर। इसका मतलब क्या हो गया, सीमांत लागत का जो न्यूनतम बिंदु होता है वो उत्पादन के पहले स्तर पर आ जाता है, और औसत लागत जो औसत परिवर्तनशील लागत है उसका न्यूनतम बिंदु बाद में आता है। तो ये ऑप्शन जहां पे भी दे रखा होगा वो हमारा सही होगा। तो ये देखिए आपका सी ऑप्शन इसमें जो है वो करेक्ट होगा। ठीक है, औसत परिवर्तनशील लागत का न्यूनतम बिंदु सीमांत लागत के न्यूनतम बिंदु की तुलना में अधिक उत्पादन पर प्राप्त होता है। ठीक है, जो औसत परिवर्तनशील न्यूनतम कहाँ पे होगी, सीमांत लागत जब न्यूनतम हो जाएगी उसके बाद में, मतलब उत्पादन की मात्रा और बढ़ाने पर, मतलब अधिक उत्पादन के स्तर पर औसत परिवर्तनशील लागत न्यूनतम होगी मार्जिनल कॉस्ट सीमांत लागत के न्यूनतम की तुलना में। मैंने डायग्राम बना के समझाया, वो आपको आगे होगा समझ में। नेक्स्ट देखिए, एक एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन के बारे में है। एक फर्म निम्नलिखित में से किस लिए विज्ञापन करती है? ठीक है, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन मार्केट में अगर हम देखें तो उसकी एक प्रमुख विशेषता होती है कि फर्में क्या करती हैं, अपने उत्पादन को दूसरे जो कंपटीटर हैं उसकी तुलना में ज्यादा मात्रा में बेचने के लिए वो क्या करती हैं, एडवर्टाइजमेंट करती हैं। ठीक है, तो इसमें आप देखोगे तो जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा होना चाहिए कि अपना जो उत्पाद है उसको अपनी जो भी कंपटीटर फर्म्स हैं, जो प्रतिस्पर्धा कंपनियां हैं, उसके अधिक सामान बनाने के लिए, मतलब अपना ज्यादा से ज्यादा बिके, जो कंपटीटर होता है उसको एक तरह से उसकी तुलना में अपना माल ज्यादा बिके, इस तरीके का प्रयास किया जाता है विज्ञापन के माध्यम से। तो ए, ए ऑप्शन जो है वो आपका यहाँ पे सही।
अगला देखिए, प्रभावी न्यूनतम मजदूरी में वृद्धि का, ठीक है, न्यूनतम मजदूरी को अगर बढ़ाया जाता है तो रोजगार पर कम प्रभाव के लिए क्या सही है कि जो श्रम की मांग है वो कैसी होनी चाहिए, बेलोजदार। ठीक है, बेलोजदार का मतलब क्या हो गया, मजदूरी दर में परिवर्तन का श्रमिकों की मांग के ऊपर ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ता है। ठीक है, उनका यूज किया जाएगा तो अपेक्षाकृत बेलोजदार होती हैं। और ऐसा कब हो सकता है, जब इन श्रमिकों के द्वारा जिन वस्तुओं का उत्पादन किया जा रहा है मार्केट में उन वस्तुओं की मांग ज्यादा हो, तो मजदूरी बढ़ने पर भी उनको तो प्रयोग करना ही पड़ेगा। मतलब श्रमिक की मांग क्या होनी चाहिए, व्युत्पन्न मांग। तो यहाँ पे ए और सी ऑप्शन आपका करेक्ट होना चाहिए। ठीक है, तो डी ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा कि ए और सी दोनों कथन जो है वो सही हैं। अगला देखिए, माना कि लोग हैमबर्गरों को प्याज के साथ पसंद करते हैं, इसका मतलब क्या हो गया, जो हैमबर्गर हैं और प्याज है वो पूरक वस्तु हैं, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स है, क्योंकि उनको साथ साथ प्रयोग किया जा रहा है। अब देखिए, हैमबर्गरों की आपूर्ति अगर कम हो जाती है, सप्लाई अगर घट जाती है, तो प्याज की जो मांग है वो भी क्या होगी, घट जाएगी। क्यों घट जाएगी, क्योंकि ये दोनों पूरक वस्तुएं हैं, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स, इनका साथ साथ प्रयोग किया जाता है। तो जो हैमबर्गर हैं उनकी सप्लाई अगर कम हो जाएगी तो उनके साथ में जो प्याज का प्रयोग किया जाता है उसकी मांग भी कम हो जाएगी। ठीक है, तो प्याज की मांग क्या होगी यहाँ पे, कम हो जाएगी। ठीक है, और क्यों हो जाएगी, क्योंकि ये आपस में क्या है, पूरक वस्तुएं हैं। ठीक है, तो देखिए अलग अलग वस्तु ये तो नहीं हो सकता है, यहाँ पे स्थानापन्न दे रखा है ये भी नहीं हो सकता है। ठीक है, पूरक वस्तु होनी चाहिए और प्याज की मांग क्या होनी चाहिए, कम। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी ऑप्शन की प्याज की जो मांग है उसमें कमी आएगी, क्योंकि हैमबर्गर और प्याज एक दूसरे की पूरक वस्तुएं हैं, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स हैं। अगला देखते हैं, जब उत्पादन में वृद्धि होती है तो अल्पावधि में निम्नलिखित लागतों में से कौन सी लागत में निरंतर कमी आनी चाहिए। ठीक है, उत्पादन की मात्रा बढ़ने के साथ साथ में इनमें से कौन सी लागत जो है वो घटेगी। तो कुल परिवर्तनशील लागत क्या होती है, पहले घटती है और फिर बढ़ती है, मतलब इसका शेप होता है आपका यू आकार का। कुल स्थिर लागत जो होती है वो हमेशा स्थिर रहती है, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट हो गई आपकी। जो औसत परिवर्तनशील लागत है उसका आकार भी ऐसा ही होता है। ठीक है, यू आकार का हम कह सकते हैं, सॉरी कुल परिवर्तनशील लागत का आकार ऐसा नहीं होगा। ठीक है, ये तो आपका होगा औसत परिवर्तनशील लागत का आकार होगा, यह आपका होगा टीएफसी का। और जो कुल परिवर्तनशील लागत होती है, ठीक है, उसका आकार आपका होता है इस तरीके से, कुल परिवर्तनशील लागत का आकार आपका ऐसा होगा। और औसत स्थिर लागत जो है वो हमेशा क्या होगी, घटेगी। ठीक है, औसत स्थिर लागत वक्र जो है वो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला से नीचे की ओर गिरता होगा। क्यों? क्योंकि देखिए जो स्थिर लागत होती है उसमें अगर हम उत्पादन की बढ़ती हुई इकाइयों का भाग देंगे तो जो औसत स्थिर लागत है ए एफ सी वो हमेशा क्या होगी, घटती हुई आएगी। तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन जो है वो सही होगा।
अगला देखिए, यदि निर्यात कीमतें पांच प्रतिशत बढ़े और आयात कीमतों में बीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाए तो वस्तु व्यापार की शर्तें, तो देखिए वस्तु व्यापार की शर्तों का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका P X upon P M. अब देखिए जो निर्यात की कीमतें पांच प्रतिशत बढ़ रही है, ठीक है, पांच प्रतिशत का मतलब अगर माना कि निर्यात कीमत अगर सौ है और उसमें पांच परसेंट की वृद्धि हो रही है तो पांच परसेंट बढ़ के वो हो जाएगी एक सौ पांच। और आयात की कीमतें अगर हम सौ मान लें, बीस प्रतिशत बढ़ती तो वो कितनी हो जाएगी, एक सौ बीस हो जाएगी। फिर इसको आप सोल्व कर लीजिए, वन जीरो फाइव में वन ट्वेंटी का डिवाइड कर लीजिए, जो भी आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। पॉइंट एट सेवन आना चाहिए, फिर भी इसको आप एक बार देख लीजिएगा डिवाइड करके। अगला देखिए, यदि आर्थिक अभिकर्ता जो एजेंट होते हैं नीति परिवर्तनों का पूर्ण रूप से पूर्वानुमान लगा देते हैं, ठीक है, सरकार के द्वारा जो भी नीतियां बनाई जा रही हैं उन नीतियों का पहले से अनुमान लगा लिया जाता है कि हाँ ऐसा होगा, और यदि मजदूरी सहित सभी कीमतें पूर्ण रूप से क्या हैं, लोचशील है, मतलब उसमें मजदूरी में कीमतों में हम क्या कर सकते हैं, परिवर्तन कर सकते हैं इस स्थिति में, तो निम्नलिखित में से दीर्घावधि या दीर्घकालीन अवधि में कौन सा सही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो जो आपकी फ्रीडमैन की आधुनिक व्याख्या है, फिलिप्स वक्र की जो आधुनिक व्याख्या हम कहते हैं, ठीक है, तो फिलिप्स वक्र की जो आधुनिक व्याख्या है वो क्या बताती है कि मुद्रास्फीति और बेरोजगारी के बीच में कोई ट्रेड ऑफ नहीं होगा। ये रिजल्ट एक तरह से इसी के द्वारा हमको प्राप्त होना चाहिए, ठीक है। तो ए ऑप्शन आपका यहाँ पे सही होना चाहिए। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किसका कथन था कि मुद्रास्फीति जो इन्फ्लेशन है वो प्रत्येक स्तर पर और सदैव एक मौद्रिक घटना है, मॉनेटरी फिनोमिनन है इन्फ्लेशन। ये किसने कहा था? तो जो मॉनेटरी Economics ने, ठीक है, जो मौद्रिक अर्थशास्त्री हैं मिल्टन फ्रीडमैन का ये कथन है कि मुद्रास्फीति एक तरह से क्या है, मौद्रिक घटना है। अगला देखते हैं हम, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? नवीन क्लासिकी अर्थशास्त्र, ठीक है, न्यू क्लासिकल Economics में आपका रॉबर्ट लुकास की थ्योरी आ जाती है, बिल्कुल सही है। संतुलित बजट के बहुआयामी प्रभाव बताए थे टी एच हेवलमैन ने, ये भी बिल्कुल सही है। स्थायी आय परिकल्पना की अवधारणा फ्रीडमैन के द्वारा दी गई, ये भी सही है। नवीन केन्सियन अर्थशास्त्री पॉल रोमर नहीं है, ठीक है, जो न्यू केन्सियन Economics की अगर हम बात करें इकोनॉमिस्ट, तो उसमें आपका डेविड रोमर आता है, पॉल रोमर नहीं है, ठीक है। और ये जो नवीन केन्सियन अर्थशास्त्र ये कब डेवलप्ड हुआ था? नाइनटीन सेवेंटी में, उन्नीस सौ सत्तर में। और मुख्य अर्थशास्त्री जो मैन क्यू हैं उनकी परिकल्पना इनके साथ में संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन जो है वो सही होगा।
अगला है, निम्नलिखित में से किसका तर्क है कि केन्स का अनैच्छिक बेरोजगारी के साथ संतुलन का सिद्धांत सामान्य संतुलन मॉडल जिसमें मुद्रा को भी शामिल किया गया है, सामान्य संतुलन मॉडल में मुद्रा को शामिल किया गया है, उसका एक विशेष मामला है। ठीक है, तो जो रियल बैलेंस इफेक्ट है डी पेटिनकन का, उनके साथ में ये संबंधित है, डी ऑप्शन। नेक्स्ट है, एडम स्मिथ ने निम्नलिखित में से किसका समर्थन किया था? ठीक है, एडम स्मिथ जो क्लासिकल Economics, उनको क्या मानना था कि जो अर्थव्यवस्था है वो स्वतंत्र अर्थव्यवस्था होनी चाहिए। ठीक है, फ्री इकोनॉमी मतलब जिसमें सरकारी हस्तक्षेप नहीं होता है। तो पहला कथन आपका सही है। फिर उन्होंने बताया कि अर्थव्यवस्था में क्या होता है, एक अदृश्य शक्ति होती है मांग और पूर्ति की, जो असंतुलन की स्थिति में अपने आप संतुलन स्थापित करती है। मुक्त व्यापार नीति को भी वो समर्थन देते थे और पूर्ण प्रतिस्पर्धा की उन्होंने बाजार में कल्पना की थी। तो ए बी सी डी चारों यहाँ पे आपके सही होने चाहिए, इसलिए करेक्ट आंसर डी ऑप्शन। ठीक है, अगला देखिए, निम्नलिखित को उनके कार्यान्वयन की अवधि के क्रम में इंगित कीजिए। भारतीय संदर्भ में आपको देखना है। ठीक है, तो सबसे पहले आपका आया था इनकम टैक्स आया था। ठीक है, इनकम टैक्स एक्ट आया था 1961 में। ठीक है, तो सबसे पहले आपका आना चाहिए ए। उसके बाद में आया था आपका एक्सपेंडिचर टैक्स आया था, ठीक है, 87 में, तो फिर आना चाहिए आपका बी आना चाहिए। ठीक है, ए के बाद में आपका आ जाएगा बी। उसके बाद में आया था सर्विस टैक्स, ये आया था 94 95 के आसपास, 94 में आया था। ठीक है, 94 में आया था। और फिर राज्य स्तर पर मूल्य संवर्धित कर, ठीक है, जो वेट आपका है, वेट वेट को अपनाया गया था ना 2005 के आसपास। ठीक है, तो फिर आना चाहिए आपका सी, ए बी डी सी। ठीक है, ए बी डी सी आपका हो जाएगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित देशों के समूहन को एकीकरण के न्यून से उच्चतर क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो देखिए इसमें आपका सबसे पहला संगठन आ जाएगा एफटीए। ठीक है, एफटीए मतलब कि फ्री ट्रेड एरिया हम कह सकते हैं। ठीक है, तो ये आपका सबसे पहले 1860 के आसपास आ गया था। उसके बाद में आपका तटकर संघ आया था। ठीक है, कस्टम यूनियन ये आया था लगभग 1924 में। उसके बाद में आया था साझा बाजार, यूरोपियन साझा बाजार आपने सुना होगा 1958 में आया था। और उसके बाद में आर्थिक संघ आया था 93 में, 93 में। ठीक है, इकोनॉमिक यूनियन आर्थिक संघ। तो ये आप क्रम देख लीजिएगा इसका। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किसके परिणाम स्वरूप एक देश अपने व्यापार शेष में बढ़ता हुआ अतिरेक सरप्लस प्राप्त कर सकता है? ट्रेड बैलेंस की अगर हम बात करें उसमें सरप्लस कब आएगा? जब उसके एक्सपोर्ट क्या होंगे? ज्यादा, ठीक है, एक्सपोर्ट ज्यादा होंगे और इंपोर्ट क्या होंगे? कम। तो ए ऑप्शन आपका यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों में से कौन से एक देश के चालू खाते के लिए चाहिए सही है? करंट अकाउंट के बारे में पूछा हुआ है, ठीक है। तो करंट अकाउंट में हम क्या करते हैं, जो वस्तुओं का लेन देन होता है, वस्तुओं और सेवाओं के व्यापार को हम सम्मिलित करते हैं। तो विदेशी व्यापार क्षेत्र में जो शुद्ध सृजित आय को प्रदर्शित करता है, ये ऑप्शन आपका, देखो दायित्वों की अगर हम बात करें, लायबिलिटीज, ये आपका किसमें आ जाएगा? कैपिटल अकाउंट में आएगा, पूंजी खाते में आएगा। यहाँ पे चालू खाते, खाते के बारे में पूछा हुआ है, इसलिए ये ऑप्शन आपका यहाँ पे सही होना चाहिए। अच्छा, इधर आप इस देखिए पूछा हुआ है कि कौन सा कूट होना चाहिए, ठीक है। केवल मैंने देखा था पहला ऑप्शन सही होना चाहिए उसमें, इसका मतलब ए होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। अगला देखिए, निम्नलिखित अर्थशास्त्रियों में कौन से संरक्षणवादी व्यापार नीति का मजबूत समर्थन करते हैं? संरक्षणवादी व्यापार नीति का, ठीक है, आ जाएगा इसमें हैमिल्टन, ठीक है, इसमें ए ऑप्शन आपका सही होना चाहिए। फिर देखिए आज का जो हमारा अंतिम प्रश्न उसको देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी मद को विकासशील देशों में सर्वाधिक दीर्घकालीन वृद्धि कारक माना जाता है? ठीक है, जो विकासशील देश होते हैं उनके लिए है, ठीक है। तो वो एक तरह से क्या करते हैं, पूंजीगत वस्तुओं की खरीद के लिए एक तरह से सब्सिडी का प्रयोग करते हैं, ठीक है, सब्सिडी प्रदान की जाती है। तो इसमें आपका बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट होना चाहिए। तो आज की क्लास में इतना ही, धन्यवाद।